solution क्या होता है? solution एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है। अगर मान लो दो कंपोनेंट हैं तो उसको बोला जाता है बाइनरी solution. जो solutions हैं उनको क्लासिफाई करते हैं सॉलिड solutions, लिक्विड solutions, सबसे लास्ट में आता है गैसियस solutions. जो solution का फिजिकल स्टेट होगा वही आपके सॉल्वेंट का फिजिकल स्टेट होगा। किसी भी सॉल्यूट का जो मैक्सिमम अमाउंट इस सॉल्वेंट में डिसॉल्व हो सकता है उसी को बोला जाता है सॉल्युबिलिटी। गैस लिक्विड के कांटेक्ट में आ ही नहीं रही, इसका मतलब सॉल्युबिलिटी भी कम है। It is directly proportional to mole fraction of gas in solution, partial pressure of gas, ठीक है ना। And this particular constant is known as Henry's constant. Hello and welcome to all my dear students, क्या हाल चाल आप लोगों के? उम्मीद करता हूं सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। एक बार फिर से मैं आप सब लोगों का welcome करता हूं mind map सीरीज। और हम लोग आज जिस चैप्टर के बारे में बात करने वाले हैं उस चैप्टर का नाम है solutions. एक बहुत ही आसान सा चैप्टर है class 12 फिजिकल केमिस्ट्री का। और ये जो चैप्टर है इसका कुछ पोर्शन जो कंसंट्रेशन टर्म्स वाला पोर्शन है आप लोग मोल कॉन्सेप्ट में पढ़ते हो, जो Class 11th का फर्स्ट चैप्टर है, है ना। तो छोटा सा ही चैप्टर है, कुछ बहुत बड़ा चैप्टर है नहीं, छोटे ही कॉन्सेप्ट्स हैं, कम ही कॉन्सेप्ट्स हैं, बहुत लंबे चौड़े कॉन्सेप्ट्स भी नहीं है इस चैप्टर में, है ना। और इंपॉर्टेंट पोर्शन जो आता है इस चैप्टर का वो सबसे लास्ट वाला पोर्शन कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज है, उसमें से जनरली ज्यादा क्वेश्चंस इस चैप्टर से पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो वही चीज हम लोग लगभग फोर्टी टू फिफ्टी मिनट्स में इस चैप्टर को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। Let's see कितने टाइम में हो पाता है, है ना, लेकिन ये हमारी कोशिश रहेगी। और कौन से बच्चे हैं जो इस वाले सेशन को देख सकते हैं? ये सेशन उन लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा जिन बच्चों ने ये चैप्टर अच्छे से पढ़ रखा है और जो लोग रिवीजन करना चाहते हैं इस चैप्टर का एक फास्ट फॉरवर्ड रिवीजन, तो वो इस चैप्टर को देख सकते हैं। लेट से आपका एग्जाम है और उस एग्जाम से एक दिन पहले आप लोग चाहते हो कि आपके पास ऐसा कोई सेशन हो जो आपको आधे से पौन घंटे में पूरा चैप्टर रिवाइज करवा सके, तो ये mind map सीरीज का जो मोटिव है वो यही है। यस, एग्जाम ना भी हो भले ही, और लेकिन लेट से कि आपने एक चैप्टर, ये वाला चैप्टर एक महीने पहले पढ़ रखा है और आप चाहते हो कि एक बार के लिए चैप्टर रिवाइज हो जाए, तो कुछ बुरा नहीं है यार अगर हम लोग 40 45 50 मिनट में एक चैप्टर के जो मोटे मोटे कॉन्सेप्ट्स हैं, एक चैप्टर का जो फ्लो सीक्वेंस है वो हमें समझ में आ जाए, है ना। और हमारी कोशिश भी यही है कि इस mind map सीरीज के थ्रू आपको ये सारी चीजें दी जाए। आपके पास हर एक ड्यूरेशन का एक वीडियो होना चाहिए। आपका मन कर रहा है कि यार मुझे पूरी ये वाला पूरा चैप्टर 10-12 घंटे में पूरा डिटेल वीडियो चाहिए, वो भी आपको मिल जाएगा। आप चाहते हो कि वन शॉट सेशन आपको तीन साढ़े तीन चार घंटे का चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएगा। और आप लोग चाहते हो कि एक फास्ट फॉरवर्ड रिवीजन होना चाहिए जो कि आधे से एक घंटे के बीच में हो, तो वो भी आपको हम लोग प्रोवाइड करवा रहे हैं, ठीक है ना। तो चलो फिर thank you बाद में बोल देना, है ना। हम लोग सेशन को करते हैं स्टार्ट। मैंने बता दिया है कौन से बच्चे इस सेशन को देखें उनके लिए ज्यादा हेल्पफुल रहेगा। ऑल राइट, तो कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो हमें इस चैप्टर में पढ़ने हैं आपके सामने लिखा है। हमें तो पूरा चैप्टर ही पढ़ना है, है ना। जो जो टॉपिक्स आते जाएंगे हम लोग उनके बारे में बात करते जाएंगे। देखो solution की अगर मैं बात करूं, देखो अगर मैं स्टार्टिंग की बात करूं ना, तो आप लोग ये कहते थे कि भाई solution क्या होता है? solution एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है। कैसा होता है? होमोजीनियस मिक्सचर, है ना। ये सारी दुनिया जानती है कि होमोजीनियस मिक्सचर का मतलब होता है एक ऐसा मिक्सचर जिसका composition throughout, throughout the mixture उसका कॉम्पोजिशन यूनिफॉर्म रहता है ना, उसको हम लोग होमोजीनियस मिक्सचर बोलते हैं।
यस, और जो मिक्सचर होता है आपका, जो solution होता है उसके कंपोनेंट्स हो सकते हैं, है ना। solution के एक से ज्यादा कंपोनेंट्स होंगे, है ना। और अगर मान लो दो कंपोनेंट हैं तो उसको बोला जाता है बाइनरी solution. क्या बोला जाता है? Binary solution. Yes, binary solution में जो एक होता है वो होता है सॉल्यूट और दूसरा जो होता है वो होता है सॉल्वेंट। यस, ये हम लोग सारी चीजें पहले ही बात कर चुके हैं और ये सारी चीजें आपको भी पता होती है, है ना। एक चीज आपको और भी ध्यान रखनी होती थी यहां पर, क्या कि ये जो सॉल्वेंट है ये डिसाइड करता है क्या? फिजिकल स्टेट ऑफ solution. ये क्या डिफाइन करता है दादा? ये डिसाइड करेगा फिजिकल स्टेट ऑफ solution. जो सॉल्वेंट की फिजिकल स्टेट होगा वही solution का फिजिकल स्टेट होगा। डन। और इसी के बेसिस पे हम लोग जो solutions हैं उनको क्लासिफाई करते हैं, solid solutions, liquid solutions and सबसे लास्ट में आता है गैसियस solutions, है ना। सॉलिड solution का मतलब ये हो गया कि जो सॉल्वेंट है वो सॉलिड है, लिक्विड solution का मतलब ये हो गया कि जो सॉल्वेंट है वो लिक्विड है, और गैसियस solution का मतलब ये हो गया कि जो सॉल्वेंट है वो गैस है। जनरली कोई भी क्वांटिटी, कोई भी कंपोनेंट जो ज्यादा क्वांटिटी में होता है वही हमारा सॉल्वेंट होता है, है ना। लेकिन फिर मैंने आपको बता दिया, वो चीज आप ना भी ध्यान रखें, आप हमेशा ये ध्यान रखें क्या कि जो, जो solution का फिजिकल स्टेट होगा वही आपके सॉल्वेंट का फिजिकल स्टेट होगा। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, एक छोटी सी टर्म है लेकिन काफी इंपॉर्टेंट है और उस टर्म का नाम है सॉल्युबिलिटी, है ना। पहला क्वेश्चन आपके दिमाग में आएगा, सर सॉल्युबिलिटी होती क्या है? तो देखो सॉल्युबिलिटी का मतलब है आपके सामने मान लेते हैं एक, एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट है, इस पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में आप लोग ऊपर से सॉल्यूट ऐड करते जा रहे हो। यस, आपने टेम्परेचर फिक्स कर रखा है, प्रेशर आपने फिक्स कर रखा है, तो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर और प्रेशर पे किसी भी सॉल्यूट का जो मैक्सिमम अमाउंट इस सॉल्वेंट में डिसॉल्व हो सकता है उसी को बोला जाता है सॉल्युबिलिटी। यस, ध्यान रखना है मैक्सिमम अमाउंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। Maximum amount of solute that can be dissolved in a specified amount of solvent at a particular temperature and pressure. आप बोलोगे सर, बाप नहीं बे, आप बोलोगे सर ये बताओ ये जो आपका सॉल्युबिलिटी है कौन कौन से फैक्टर पे डिपेंड करती है? तो ये सॉल्युबिलिटी डिपेंड करती है nature of solute, nature of solvent as well as temperature and pressure. Sir nature of solute और सॉल्वेंट पे कैसे डिपेंड करती है? आप लोगों ने नाम सुना है लाइक डिसॉल्व्स लाइक, सुना है कि नहीं सुना बताओ? लाइक डिसॉल्व्स लाइक मतलब पोलर सॉल्यूट जो होगा वो पोलर सॉल्वेंट में डिसॉल्व होगा और जो नॉन पोलर सॉल्यूट होगा वो नॉन पोलर सॉल्वेंट में डिसॉल्व होगा, है ना। That is the meaning of nature of solute and solvent. अब हम लोग सबसे पहले बात करने वाले हैं solubility of a solid in a liquid, है ना। सॉलिड की सॉल्युबिलिटी लिक्विड में, मतलब जो आपका लिक्विड है वो है सॉल्वेंट और जो आपका सॉलिड है वो कैसा है, वो है जी सॉल्यूट। यस, ये चीज हमें पता है।
तो इसी में देखो नीचे लिखा है लाइक डिसॉल्व्स लाइक, इसका मतलब मैं आपको समझा चुका हूं, पोलर सॉल्यूट पोलर सॉल्वेंट में डिसॉल्व होगा, non polar solute non polar solvent में डिसॉल्व होगा, है ना। जब हम लोग सॉल्युबिलिटी की बात करते हैं कि इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश होगा सॉल्यूट और सॉल्वेंट के बीच, solute plus solvent gives solution, yes, है ना। ये सैचुरेटेड solution बनने के बाद मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी वाली कंडीशन में इक्विलिब्रियम स्टैब्लिश रहता है, जिसमें जो फॉरवर्ड डायरेक्शन है, इस फॉरवर्ड डायरेक्शन को बोला जाता है डिसोल्यूशन, और जो बैकवर्ड डायरेक्शन है that is known as crystallization. इसको क्या बोला जाता है? क्रिस्टलाइजेशन। और जब हम लोग इक्विलिब्रियम लिखते हैं, इक्विलिब्रियम पे ये डिसोल्यूशन का रेट और क्रिस्टलाइजेशन का जो रेट होगा वो सेम होगा। हम लोग केमिकल इक्विलिब्रियम में पीछे पढ़ के आए। अब हम लोग बात करते हैं कि साहब ये जो सॉल्युबिलिटी है इस पे टेम्परेचर का क्या इफेक्ट है। तो सबसे पहले बात आएगी कि जो आपका डिसोल्यूशन प्रोसेस है वो किस तरह का है। अगर आपका डिसोल्यूशन प्रोसेस एंडोथर्मिक है, इसका मतलब enthalpy of solution greater than zero है, तो हम लोगों ने ले चैटलियर्स प्रिंसिपल पढ़ा है केमिकल इक्विलिब्रियम में कि जब आप टेम्परेचर बढ़ाओगे, जब आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो दादा सॉल्युबिलिटी आपकी इंक्रीज करेगी। अगर आपने टेम्परेचर कम किया तो जो सॉल्युबिलिटी होगी वो डिक्रीज करेगी, और जस्ट इसका ऑपोजिट हो जाएगा जब आपका डिसोल्यूशन प्रोसेस कैसा हो, exothermic. Enthalpy of solution negative है, डिसोल्यूशन के बाद जो नेट एंथैल्पी चेंज है वो नेगेटिव, मतलब एनर्जी रिलीज हो रहा है। तो इस केस में अगर आपने गलती करी टेम्परेचर बढ़ाने की तो मेरे भाई सॉल्युबिलिटी जो होगी वो डिक्रीज कर जाएगी, और अगर आपने टेम्परेचर कम किया तब जाके आपकी सॉल्युबिलिटी इंक्रीज करेगी, है ना। तो टेम्परेचर का जो इफेक्ट है वो डिपेंड करता है कि आपका जो डिसोल्यूशन प्रोसेस है वो एंडोथर्मिक है या फिर एक्सोथर्मिक है। आगे चलते हैं और बात करते हैं प्रेशर के इफेक्ट की। देखो सारी दुनिया जानती है दादा क्या कि सॉलिड और लिक्विड दोनों ही जो होते हैं वो कंप्रेसिबल नहीं होते। अरे भाई अगर वो चीज कंप्रेसिबल ही नहीं है तो उस पर प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं होगा, है ना। तो जो सॉलिड्स की सॉल्युबिलिटी होती है लिक्विड में उस पर प्रेशर का कोई इफेक्ट दूर दूर तक नहीं होता। ठीक है साहब, ये हमने मान लिया। तो सर बताइए गैस की सॉल्युबिलिटी अगर लिक्विड की हम लोग बात करें तो क्या उसमें होगा क्या? देखो जब मैं कह रहा हूं लिक्विड, इसका मतलब यह है आपका सॉल्वेंट, और मैं कह रहा हूं सॉल्युबिलिटी ऑफ ए गैस, इसका मतलब ये जो गैस है ये यहां पर है सॉल्यूट। डन। क्या इफेक्ट होगा, क्या इफेक्ट होगा सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस का? तो लिखा है कि जो गैस की सॉल्युबिलिटी होती है वो प्रेशर इंक्रीज करने के साथ इंक्रीज करती है, है ना। इसका लॉजिक बिल्कुल सिंपल सा है, इसका लॉजिक बिल्कुल सिंपल सा है। जैसे मान लो आपने गैस फिल कर रखी है, है ना, ये कंटेनर ले रखा है, यहां पर आपने गैस फिल कर रखी है और इस गैस के ऊपर जो प्रेशर डाल रहे हो आप लोग, है ना, मैं ऐसे कह सकता हूं, या फिर इसको ऐसे समझो, ऐसे मत मानो, लेट से यहां पर आपने लिक्विड ले रखा है, पहले क्या ले रखा है, लिक्विड, ये लिक्विड भर रखा है साहब, बहुत अच्छी बात है, ये लिक्विड की सरफेस है और यहां पर आपने गैस फिल कर रखी है ना, इस लिक्विड की सरफेस के ऊपर आपने गैस फिल कर रखी है।
अब अगर आप प्रेशर बढ़ाओगे ऊपर से, आप खुद सोच के देखो, अगर आपने ऊपर से प्रेशर बढ़ाया तो आपका जो वॉल्यूम होगा वो कम हो जाएगा। सर वॉल्यूम कम होने से क्या फर्क पड़ेगा? ये जो गैस के पार्टिकल्स हैं इनके मूवमेंट के लिए जो स्पेस है वो कम हो जाएगा, और अब ये जो गैस के पार्टिकल हैं इनके लिक्विड में कांटेक्ट में आने की टेंडेंसी बढ़ जाएगी। यस, अगर ये वॉल्यूम ज्यादा होगा तो गैस के पार्टिकल्स को मूव करने के लिए बहुत ज्यादा स्पेस है, उनकी इस लिक्विड के कॉन्टेक्ट में आने की टेंडेंसी थोड़ी कम है, और अगर आपकी गैस लिक्विड के कॉन्टेक्ट में आ ही नहीं रही, इसका मतलब सॉल्युबिलिटी भी कम है। लेकिन जब मैंने प्रेशर बढ़ाया तो गैस का जो वॉल्यूम है वो डिक्रीज कर गया, वॉल्यूम डिक्रीज करेगा तो ये जो गैस के पार्टिकल्स हैं इस लिक्विड के कांटेक्ट में ज्यादा आएंगे, और ज्यादा कांटेक्ट में आने का मतलब है गैस की सॉल्युबिलिटी लिक्विड में इंक्रीज करेगी। लेकिन कब इंक्रीज करेगी? जब आप एक्सटर्नल प्रेशर बढ़ाओगे। और इसी चीज को समझाया किसने? हेनरी ने, है ना। एक लॉ आता है, हेनरीज लॉ, काफी इंपॉर्टेंट है। इसका यह कहना था कि किसी भी गैस का जो प्रेशर होता है, partial pressure of gas, it is directly proportional to mole fraction of gas in solution. ये ध्यान रखना है, ये जो P है दादा, P is partial pressure of gas, ये क्या दादा? पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस, ठीक है ना, है ना, पार्शियल प्रेशर ऑफ गैस है। और ये जो मोल फ्रैक्शन है किसमें होना चाहिए? solution में मोल फ्रैक्शन होना चाहिए। जब आप प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाओगे तो आप एक कांस्टेंट यूज करते हो, and this particular constant is known as Henry's constant. ये जो हेनरीज कांस्टेंट होता है दादा, ये नेचर ऑफ गैस पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? गैस की नेचर पे डिपेंड करता है। यहां पर एक चीज देखो, अगर मान लो मैं प्रेशर और मोल फ्रैक्शन के बीच एक ग्राफ बनाना चाहूं, मैं अगर प्रेशर और मोल फ्रैक्शन के बीच एक ग्राफ बनाना चाहूं तो स्ट्रेट लाइन बनेगा। यस, ये y is equal to mx का ग्राफ बन जाएगा, है ना। ये प्रेशर y एक्सिस पे है, ये mx, और आपका जो मोल फ्रैक्शन है वो x एक्सिस पे है, तो y is equal to mx का ग्राफ बनेगा। और इस ग्राफ का जो स्लोप होगा, इस ग्राफ का जो स्लोप होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा? वो इक्वल होगा हेनरीज कांस्टेंट के इक्वल। मानते हो इस बात को? डन, बहुत अच्छी बात है सर। लेकिन अगर मान लो, अगर मैं प्रेशर कांस्टेंट ले लूं, एट कांस्टेंट प्रेशर, एक पर्टिकुलर प्रेशर पे मैं ऐसे लिख सकता हूं कि जो मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस है, या फिर ऐसे बोल दो कि जो केएच है it is inversely proportional to mole fraction. Yes, मतलब केएच का वैल्यू जितना ज्यादा होगा, mole fraction of gas in solution उतना ही कम होगा। अगर गैस का मोल फ्रैक्शन solution में कम है, इसका मतलब गैस की जो सॉल्युबिलिटी है वो कम है, है ना। तो यहां से इस बात को हमेशा ध्यान रखिए कि किसी भी गैस का हेनरीज कांस्टेंट का वैल्यू जितना ज्यादा, उसकी गैस, गैस की सॉल्युबिलिटी उतनी ही कम होगी, है ना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। अगर इसकी हम लोग एप्लीकेशंस की बात करें तो आप लोग एनसीईआरटी में एप्लीकेशन देख सकते हो, है ना। स्कूबा डाइवर वाला जो एप्लीकेशन है वो इंपॉर्टेंट है। यस, स्कूबा डाइवर जब हम अंदर की तरफ जाते हैं तो प्रेशर बढ़ता है, जो गैसेस की सॉल्युबिलिटी होती है उनके ब्लड में काफी बढ़ जाती है, और जब वो वापस आते हैं, है ना, जब वो डाइव करके वापस आते हैं तो प्रेशर एकदम से डिक्रीज करता है, गैसेस की सॉल्युबिलिटी ब्लड में एकदम से डिक्रीज करेगी, जो गैसेस होती है वो ब्लड से बाहर आने की कोशिश करती हैं, और इसी चक्कर में बेंड्स क्रिएट हो जाते हैं। क्या क्रिएट? बबल्स क्रिएट हो जाते हैं, और वो एक बहुत पेनफुल सिचुएशन होती है जिससे इंसान की जान भी जा सकती है, है ना। तो उसको बोला जाता है बेंड्स वाली कंडीशन, ठीक है ना। अच्छा, ये तो बात होगी इफेक्ट ऑफ प्रेशर की। अब हम लोग बात कर लेते हैं इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर की। देखो गैसेस के लिए जो आपका डिसोल्यूशन प्रोसेस होता है ना, that is endothermic, sorry exothermic. कैसा होता है? एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है गैसेस का सॉल्युबिलिटी इन लिक्विड। और अगर प्रोसेस एक्सोथर्मिक है, इसका मतलब आपने गैसेस का अगर टेम्परेचर बढ़ाया तो गैसेस की जो सॉल्युबिलिटी होती है लिक्विड में वो डिक्रीज करेगी। और वैसे अगर आपने उल्टा किया, अगर आपने टेम्परेचर कम किया तो गैस की जो सॉल्युबिलिटी होगी लिक्विड में वो बढ़ जाएगी, है ना। तो ये चीज इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड आपके सामने खुली हुई है। हेनरीज कांस्टेंट आपको पता होना चाहिए और साथ साथ ये इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर भी पता होना जरूरी है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब यहीं से हम लोग बात करेंगे vapour pressure of liquid liquid solutions की, है ना। Vapour pressure of liquid liquid solution. सबसे पहले देख, चीज देखो, लिक्विड लिक्विड solution का मतलब ये है कि आपका सॉल्यूट भी लिक्विड है और आपका सॉल्वेंट भी लिक्विड है। वेपर प्रेशर होता क्या है, मेरे हिसाब से सारी दुनिया जानती है। यस, आपने कंटेनर ले रखा है, इसके अंदर आपने पानी भर रखा है। यस दादा, इसमें आपने क्या भर दिया महाराज, इधर तो देखो, आपने पानी भर लिया। अब देखो होगा क्या, इसकी वेपर बनेगी। ये जो वेपराइजेशन का प्रोसेस है, इस this process is known as vaporization. एक थोड़े टाइम बाद जो वेपर बनी है वो इस लिक्विड के कॉन्टेक्ट में आएगी और वापस कंडेंस भी होगी। दो प्रोसेस चल रहे हैं ना यहाँ पर। और एक टाइम ऐसा आएगा जब इक्विलिब्रियम हो जाएगा। तो इक्विलिब्रियम पे होगा क्या, इक्विलिब्रियम पे आप कहोगे सर रेट ऑफ वेपराइजेशन जो है वो इक्वल हो जाएगा रेट ऑफ कंडेंसेशन के। किसके? Rate of vaporization is equal to rate of condensation. इसको आप लोग बोलते हो इक्विलिब्रियम कंडीशन। और इस इक्विलिब्रियम कंडीशन में ये क्या लिख दिया बे, कंडेंसेशन लिखना, हाँ क्या कंडेंसेशन, ठीक है। आप कहोगे कि ये जो इक्विलिब्रियम की कंडीशन है, इस इक्विलिब्रियम कंडीशन में ये जो गैस इस लिक्विड की सरफेस पे जो प्रेशर एक्सर्ट कर रही है, ये गैस इस लिक्विड की सरफेस पे जो प्रेशर एक्सर्ट कर रही है, उसी प्रेशर को बोला जाता है वेपर प्रेशर। और जो लिक्विड का वेपर प्रेशर होता है उसको समझाया एक भाई साहब ने जिनका नाम था रॉल्ट्स, और वहां से पड़ गया नाम क्या, रॉल्ट्स लॉ, है ना। तो इसको अच्छे से समझना, रॉल्ट्स लॉ काफी इंपॉर्टेंट है, इसकी एप्लीकेशंस भी काफी इंपॉर्टेंट है। लेट से आपने कंटेनर ले रखा है, इस कंटेनर के अंदर आपने दो लिक्विड भर रखे हैं, कितने? दो लिक्विड का मिक्सचर भर रखा है, mixture of two volatile liquids. Volatile क्यों बोल रहा हूं, तभी उनकी वेपर बनेगी, है ना। जो दो आपके लिक्विड है वो कौन कौन से हैं, ए और बी है। इन लिक्विड्स का यहां पर जो मोल फ्रैक्शन है solution में वो है काई ए और काई बी। समझ गए आप लोग? मोल फ्रैक्शन क्या है लिक्विड में, काई ए और काई बी। अब देखो थोड़े टाइम बाद क्या होगा, इनकी वेपर बनेगी, वेपर बनेगी बनेगी बनेगी, एक टाइम आएगा जब इक्विलिब्रियम आ जाएगा। तो इस ए और बी का जो मोल फ्रैक्शन है लिक्विड सॉरी वेपर फेज में वो कितना है, वाई ए और वाई बी। यहां पर थोड़ी सी ध्यान देने वाली बात यह है, काई ए और काई बी है, ए और बी का mole fraction in liquid phase, Y A और वाई बी है, ए और बी का mole fraction in vapour phase, दोनों अलग अलग क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वहीं पर ए और बी का जो पार्शियल प्रेशर होगा यहां पर, उसको मैं दिखा रहा हूं पीए एंड पीबी से, partial pressure of A and B. तो जो रॉल्ट्स भाई साहब है, इन्होंने क्या बोला, इनका यह कहना था कि किसी भी लिक्विड का पार्शियल प्रेशर होता है, it is directly proportional, directly proportional to उस लिक्विड का मोल फ्रैक्शन इन solution.
यस, और अगर मान लो मैं प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाऊँगा तो एक कांस्टेंट यूज करूँगा पी नॉट ए काई A, and this P naught A is vapour pressure of pure liquid A. Yes, और वैसे ही अगर मैं पार्शियल प्रेशर ऑफ बी की बात करूँ, it is directly proportional to mole fraction of B, और अगर आपने प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाया तो एक कांस्टेंट यूज करोगे P naught B, and this P naught B is the vapour pressure of pure liquid B. Done. और अगर आपने पढ़ा है क्या Dalton's law of partial pressure, तो वो कहता है कि जो टोटल प्रेशर होगा किसके इक्वल होगा, पीए प्लस पीबी के इक्वल होगा। मतलब ये जो फॉर्मूला बनेगा P naught A chi A plus P naught B chi B, है ना, ये फॉर्मूला है। इस पे खूब सारे न्यूमेरिकल्स आपको जनरली देखने को मिल जाते हैं। ये भी आप लोग जानते हो कि जो काई ए और काई बी का मोल फ्रैक्शन है उसका सम इक्वल होता है, तो आप लोग इसकी डिफरेंट फॉर्म्स भी बना सकते हो। आप लोग काई ए की जगह वन माइनस काई बी लिख सकते हो और एक बार आप काई बी की जगह वन माइनस काई ए लिख के अलग अलग फॉर्म्स आप लोग बना सकते हो। मेरे हिसाब से उसमें आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। डन। अगर मैं इसका एक ग्राफ बना दूँ आपके सामने, यस, मैं क्या बना दूँ, इसका ग्राफ बना देता हूँ। देखो यहाँ पर मैंने लिख रखा है प्रेशर, ठीक है ना, यहाँ पर क्या लिखा है हमने, प्रेशर, solution का प्रेशर, और यहाँ पर हम लोगों ने लिखा है मोल फ्रैक्शन। क्या लिखा हमने, मोल फ्रैक्शन। तो देखो मान लेते हैं यहाँ पर जो ए का मोल फ्रैक्शन है वो जीरो है और यहाँ पर ए का मोल फ्रैक्शन वन हो गया है। अगर ए का मोल फ्रैक्शन जीरो, इसका मतलब बी का मोल फ्रैक्शन वन है, और यहाँ ए का मोल फ्रैक्शन वन है, इसका मतलब बी का मोल फ्रैक्शन जीरो है। तो अभी देखिए हम लोगों ने पढ़ा है कि जो किसी भी गैस का प्रेशर, लिक्विड का जो प्रेशर होता है वो उसके मोल फ्रैक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, है ना। और यहाँ से यहाँ जाने पर ए का मोल फ्रैक्शन बढ़ रहा है, मतलब वेपर प्रेशर भी बढ़ेगा। एक टाइम आएगा जब मैक्सिमम हो जाएगा और ये मैक्सिमम कितना होगा, पी नॉट ए के इक्वल होगा। यहाँ पर mole fraction of B zero है और जैसे जैसे राइट टू लेफ्ट जाता जा रहा हूँ वैसे वैसे बी का मोल फ्रैक्शन बढ़ता जा रहा है और एक टाइम आएगा जब बी का मोल फ्रैक्शन मैक्सिमम हो जाएगा और वो कितना होगा, पी नॉट बी होगा। होगा कि नहीं होगा, है ना। ये दोनों में ऊपर नीचे कुछ भी हो सकता है। और ये जो चीज होगी ये होगी solution का vapour pressure P A plus PB के इक्वल, है ना। तो ये जो ग्राफ है ये ग्राफ है पीबी के लिए और ये ग्राफ है पीए के लिए। Partial pressure of A, partial pressure of B, इन दोनों को आपने ऐड कर दिया। जब इसको प्लस इसको ऐड करोगे तो ऑब्वियस है solution का प्रेशर इससे ज्यादा ही मिलेगा। So this is Raoult's law. बताइए कोई परेशानी हो तो बताओ। ये था vapour pressure of liquid liquid solutions जब दो लिक्विड हुआ करते हैं, और दोनों ही लिक्विड कैसे होने चाहिए, वोलेटाइल होने जरूरी है। अब हम लोग बात कर लेते, देखो अगला वाला केस, लिक्विड तो आपका सॉल्वेंट है, लेकिन लेकिन आपका जो सॉल्यूट है वो कौन है, सॉलिड है। सॉल्यूट है सॉलिड, लेकिन यहाँ एक चीज मैं और बता दूँ, ये जो सॉलिड है ये नॉन वोलेटाइल सॉलिड है। यस, जो आपका सॉल्यूट है दादा वो कैसा है, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है, है ना, नॉन वोलेटाइल सॉलिड है। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ, सॉलिड को अगर मैं बी से दिखाता हूँ, सॉल्यूट को मैं बी से दिखाता हूँ, अगर ये नॉन वोलेटाइल है इसका मतलब इसका जो वेपर प्रेशर होगा वो कितना हो जाएगा दादा, जीरो हो जाएगा, है ना। ये इसकी वेपर नहीं बनेगी, इसकी वेपर नहीं बनेगी। तो जो बी का वेपर प्रेशर होगा वो जीरो हो जाएगा, है ना। बी यहां पर मैं सॉल्यूट से दिखा रहा हूं, बी को मैं सॉल्यूट दिखा रहा हूं, ए को मैं सॉल्वेंट दिखाऊंगा। अब आप बोलोगे सर एक और चीज देखो, मान लेते हैं ये वाला एक कंटेनर था, है ना, इस कंटेनर के अंदर आपने एक लिक्विड भर रखा है, प्योर सॉल्वेंट फिल कर रखा है ए, है ना, प्योर ए आपने फिल कर रखा है, और ये वोलेटाइल है। ये कैसा है? वोलेटाइल है। तो अब इसकी सरफेस के ऊपर, इसकी सरफेस के ऊपर मान लेते हैं ई के 50 मॉलिक्यूल है, सरफेस पे कितने हैं? 50 मॉलिक्यूल है। तो यहां पर होगा क्या, ये जो 50 के 50 मॉलिक्यूल हैं इनकी वजह से वेपर बनेगी। क्यों? क्योंकि ये तो वोलेटाइल है और वोलेटाइल है तो वेपर जरूर बनेगी, ठीक है ना। अब आपने क्या किया, इसके अंदर एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दिया। आपने क्या किया, इसके अंदर एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दिया। तो आप सारी दुनिया जानती है कि जैसे ही आप लोग नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करोगे, है ना, बी आपने ऐड कर दिया, तो इसकी सरफेस पे, इसकी सरफेस पे कुछ जगह ऐसी होगी, इसकी सरफेस पे कुछ जगह ऐसी होगी जिसको कौन ऑक्यूपाई कर लेगा? नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऑक्यूपाई कर लेगा। होगी कि नहीं होगी? इसका मतलब सरफेस पे जो वोलेटाइल कंपोनेंट है उसके मोल्स बढ़ जाएंगे, सरफेस पे जो वोलेटाइल कंपोनेंट है उसके मोल्स कम हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, जो वोलेटाइल कंपोनेंट है उसके मॉलिक्यूल कम हो जाएंगे, और अगर वोलेटाइल मॉलिक्यूल के मॉलिक्यूल कम हो गए, वोलेटाइल कंपोनेंट के मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल कम हो गए, तो अब जो वेपर बनेगी वो भी कम बनेगी, है ना। तो मान लो यहां पर जो वोलेटाइल कंपोनेंट था उसके 50 मॉलिक्यूल थे, यहां पर वोलेटाइल कंपोनेंट के 30 ही मॉलिक्यूल रह गए, तो यहां वेपर कितने मॉलिक्यूल की वजह से बनेगी? 30 की वजह से, और यहां पर कितने की वजह से बनेगी? 50 की वजह से। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं इस केस में जो वेपर प्रेशर होगा वो इसके वेपर प्रेशर के कंपैरिजन में कम होगा। क्या ये चीज कही जा सकती है? मैंने पूरा ढंग से आपको एक्सप्लेन किया है कि जो solution का वेपर प्रेशर होता है वो हमेशा प्योर सॉल्वेंट के वेपर प्रेशर से कम होता है, अगर आप उस प्योर सॉल्वेंट में एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दो तो। मेरी बात समझ में आ गई क्या? हाँ ना बोलना पड़ेगा। यस, यहां तक ठीक है, है ना। ये सारी चीजें आप लोगों ने पहले भी पढ़ रखी हैं, बहुत अच्छी बात है। अब इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं और रॉल्ट्स लॉ के बेसिस पे ही, रॉल्ट्स लॉ के बेसिस पे ही हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग solutions को दो अलग-अलग पार्ट में क्लासिफाई करने वाले हैं। और उसमें सबसे पहला पार्ट है आइडियल solutions. आइडियल solutions वो solutions होते हैं जो क्या करते हैं, रॉल्ट्स लॉ को फॉलो करते हैं over the entire range of concentration, चाहे कंसंट्रेशन कोई सी भी हो। ये solutions वो solutions होते हैं जो रॉल्ट्स लॉ को फॉलो करते हैं ना। अगर आप इन solutions का वेपर प्रेशर फॉर्मूले से कैलकुलेट करो या फिर आप इनका वेपर प्रेशर एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व करो, दोनों चीजें एकदम इक्वल होती है, है ना, दोनों चीजें एकदम इक्वल होती हैं। और ये तभी पॉसिबल है, मान लो ये है लिक्विड ए, है ना। यहां पर जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच जो इंटरेक्शन है वो है, उसको मैं ई ए ए से दिखा रहा हूं। यह है लिक्विड बी, यहां पर बी के जो पार्टिकल है उनके बीच जो फोर्स ऑफ इंटरेक्शन है उसको मैं ई बी बी से दिखा रहा हूं। आपने इन दोनों को मिक्स कर दिया, मिक्स कर दिया तो मिक्स करने के बाद यहां पर जो पार्टिकल्स के बीच इंटरेक्शन होगा वो होगा E A B. P S observed और कैलकुलेटेड वेपर प्रेशर इक्वल तभी हो सकता है, इक्वल तभी हो सकता है जब ई ए और ई बी बी जो हो वो किसके इक्वल हो, ई ए बी के इक्वल हो, है ना। मतलब इनको मिक्स करने से पहले जो पार्टिकल्स के बीच इंटरेक्शन था और मिक्स करने के बाद जो पार्टिकल्स के बीच इंटरेक्शन है वो बिल्कुल सेम है, और इसी वजह से ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर और कैलकुलेटेड वेपर प्रेशर की वैल्यू इक्वल है। और अगर आप इसमें देखोगे ना तो इस केस में डेल्टा वी मिक्स जीरो होगा, है ना। मिक्स करने से इसका 10 एमएल, इसका 10 एमएल मिक्स किया तो ये 20 एमएल बनेगा। जो डेल्टा जी मिक्स होगा वो लेस देन जीरो होगा, है ना, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, है ना, और स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए हमेशा डेल्टा जी मिक्स कैसा होता है, जीरो होता है। अगर आप यहां पर डेल्टा एच मिक्स की बात करोगे, है ना, तो वो भी कैसा होगा, delta H mix, mixing, enthalpy of mixing, है ना। अगर आप इनको मिक्स करोगे तो ना तो हीट रिलीज होगी और ना ही हीट आपको देनी पड़ेगी, लेकिन अगर आप एंट्रोपी चेंज की बात करोगे तो वो ग्रेटर देन जीरो होगी, मतलब एंट्रोपी बढ़ती है। ऑब्वियस सी बात है, यहां पर जब आप दो चीजों को मिक्स करोगे तो रैंडमनेस हमेशा बढ़ेगी, एंट्रोपी हमेशा इंक्रीज करेगी। क्लियर? तो ये था आइडियल solutions. आइडियल solutions कौन से कौन से सब्सटेंसेस होते हैं जो बनाते हैं? मेंबर्स ऑफ सेम फैमिली, है ना, मेंबर्स ऑफ सेम फैमिली, एक ही परिवार के जो मेंबर होते हैं वो हमेशा आइडियल solution बनाते हैं। जैसे मान लो आपने लिख दिया सी एच फोर और सी टू एच सिक्स, है ना, मान लो आपने लिख दिया क्लोरोबेंजीन और ब्रोमोबेंजीन, है ना, ये एक ही फैमिली के मेंबर हैं, तो ये क्या बनाते हैं, आइडियल solutions का फॉर्मेशन करते हैं। बात ये आती है सर नॉन आइडियल solutions क्या होते हैं? नॉन आइडियल solutions वो solutions हैं जो आपके राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं करते, मतलब इस केस में जो ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर होगा और जो कैलकुलेटेड वेपर प्रेशर होगा वो कभी भी इक्वल नहीं होगा। दो पॉसिबिलिटी हो सकती है। पहली पॉसिबिलिटी है कि observed vapour pressure is greater than PS calculated, और दूसरी पॉसिबिलिटी है कि जो ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर है it is less than calculated vapour pressure. Yes, अगर मान लो आपका ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर ज्यादा है, इसका मतलब आप ये बोलोगे कि ये जो नॉन आइडियल solution है सर ये पॉजिटिव डेविएशन शो करता है फ्रॉम राउल्ट्स लॉ। और अगर मान लो आपका कैलकुलेटेड वेपर प्रेशर ज्यादा है, ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर कम है, इसका मतलब आप बोलोगे सर ये solution जो है वो नेगेटिव डेविएशन शो करता है फ्रॉम राउल्ट्स लॉ। डन, मेरी बात समझ में आई क्या? यस। अब हमें यही चीज पढ़नी है कि पॉजिटिव डेविएशन और नेगेटिव डेविएशन जो है उसमें क्या डिफरेंस होगा, इस पे क्वेश्चंस भी जनरली डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं। पहली चीज मैं आपको बता चुका हूं, इस केस में जो कैलकुलेटेड ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर होगा it is greater than calculated vapour pressure. अब एक बात बताइए, अगर ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर ज्यादा है तो पार्टिकल्स के बीच जो इंटरेक्शन था वो कम हुआ होगा कि ज्यादा हुआ होगा? आप अपना कॉमन सेंस यूज कर सकते हैं। अगर पार्टिकल्स के बीच इंटरेक्शन बढ़ेगा, अट्रैक्शन बढ़ेगा, तो उनकी वेपर कम बनेगी। अगर पार्टिकल्स के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डिक्रीज होगा तो उनकी वेपर आसानी से बन जाएगी, और वेपर आसानी से बनेगी तो इक्विलिब्रियम पे वेपर प्रेशर भी ज्यादा होगा। इसका मतलब यह हुआ कि सर जो पार्टिकल्स के बीच मिक्स करने से पहले इंटरेक्शन था वो ज्यादा है, और अब मिक्स करने के बाद जो इंटरेक्शन है वो डिक्रीज कर चुका है, ई ए बी डिक्रीज कर चुका है ना। और अगर मैं डेल्टा वी मिक्स की बात करूं, आपने मिक्स कर दिया 10 एम एल, 10 एम एल, तो solution का जो वॉल्यूम होगा वो 20 एम एल से ज्यादा होगा। डेल्टा एच मिक्स की अगर मैं बात करूं तो एंथैल्पी ऑफ मिक्सिंग यहां पर भी ग्रेटर देन जीरो होती है, मतलब ये जो प्रोसेस होगा कैसा होगा, एंडोथर्मिक प्रोसेस होगा, ठीक है। अच्छा, और एक चीज देखिए, डेल्टा जी मिक्स जो होगा दादा वो हमेशा लेस देन जीरो रहेगा क्योंकि प्रोसेस आज भी स्पॉन्टेनियस है, और जो एंट्रोपी है वो एंट्रोपी इंक्रीज करेगी। एंट्रोपी क्या होगी, इंक्रीज करेगी। मेरी बात आपको समझ में आ रही है? यस, कोई दिक्कत नहीं है, वेरी गुड। और वहीं पर अगर मैं नेगेटिव डेविएशन वाले solutions की बात करूं तो जस्ट इसका ऑपोजिट होगा। इस केस में जो ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर होगा it is less than PS calculated, vapour pressure calculated. और अगर ऑब्जर्व्ड वेपर प्रेशर कम है, इसका मतलब आप बोलोगे सर पार्टिकल्स के बीच मिक्स करने के बाद जो पार्टिकल्स के बीच इंटरेक्शंस हैं वो सर इंक्रीज कर गए हैं, पार्टिकल्स के बीच अट्रैक्शन बढ़ गया है, इस वजह से उनकी वेपर बनना कम हो जाएगी। और यहां अगर पार्टिकल्स के बीच अट्रैक्शन बढ़ गया ना तो एक का दस, एक का दस एम एल भी मिक्स करोगे ना तो बीस एम एल नहीं मिलेगा, बीस एम एल से थोड़ा कम मिलेगा। डेल्टा जी मिक्स आज भी कैसा रहेगा, लेस देन जीरो रहेगा। डेल्टा एस मिक्स जो होगा वो ग्रेटर देन जीरो रहेगा। और साथ साथ एक और बच गया डेल्टा एच मिक्स, यहां पर जो एंथैल्पी ऑफ मिक्सिंग होगा वो लेस देन जीरो है, मतलब ये प्रोसेस एक्सोथर्मिक प्रोसेस होगा, है ना। अगर वाटर के साथ कोई भी इनऑर्गेनिक एसिड आता है, है ना, वाटर के साथ अगर कोई भी इनऑर्गेनिक एसिड आता है तो ये जो solution होगा वो नेगेटिव, नेगेटिव डेविएशन शो करेगा, है ना। फिनॉल और एनिलोन, एनिलीन आपने अगर लिख दिया, फिनॉल और एनिलीन, तो ये भी नेगेटिव डेविएशन शो करेगा, है ना। तो इस केस में बहुत सारे एग्जांपल्स आप लिख सकते हो। वाटर और अल्कोहल ये पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं, है ना। जैसे मान लो आपने सी सी एल फोर लिख दिया, इसके साथ क्लोरोफॉर्म डाल दिया, तो ये भी पॉजिटिव डेविएशन शो करेगा, यस। जैसे मान लो आपने एसीटोन लिखा है और उसके साथ आपने कार्बन डाइसल्फाइड डाल दिया, तो ये भी पॉजिटिव डेविएशन शो करेगा, है ना। तो एग्जांपल्स हैं, एग्जांपल्स आप जितने ध्यान रख सकते हो, है ना, आपके नोट्स में जितने मैक्सिमम एग्जांपल्स लिखे हुए हैं आप एग्जांपल को ध्यान रखो। कई बार डायरेक्ट एग्जांपल पे क्वेश्चन आ जाता है कि वाटर के साथ एच सी एल दे रखा है, है ना, और बताइए ये पॉजिटिव डेविएशन शो करेगा या फिर नेगेटिव, है ना। तो वो चीज आपको पता होनी चाहिए, इस केस में आप लोग डायरेक्ट पता लगा सकते हो, है ना। तो ये नॉन आइडियल solution थे दो तरह के, एक जो पॉजिटिव डेविएशन शो करता है और दूसरा जो नेगेटिव डेविएशन शो करता है। अब एक चीज और देखो, एक बहुत शानदार टर्म आती है जिसका नाम है एजियोट्रोपिक मिक्सचर्स।
ये क्या होते हैं? सबसे पहली चीज, जो नॉन आइडियल solutions होते हैं, कौन से? जो नॉन आइडियल solutions होते हैं सर, वही एजियोट्रोपिक मिक्सचर बनाते हैं। क्या होता है नॉन आइडियल solution के केस में एक पर्टिकुलर कॉम्पोजिशन पे जो लिक्विड का मिक्सचर है वो एक सिंगल एंटिटी की तरह बिहेव करने लगता है। क्या मतलब हुआ इसका? जैसे मान लो आपने दो लिक्विड ले रखे थे ए और बी, ए का बॉइलिंग पॉइंट था 50 डिग्री सेल्सियस, बी का बॉइलिंग पॉइंट था 60 डिग्री सेल्सियस। इन दोनों को आपने मिक्स कर रखा था और ये दोनों मिल, मिलके नॉन आइडियल solutions बनाते हैं। क्या बनाते हैं? नॉन आइडियल solution बनाते हैं। आप एक चीज नोटिस करोगे कि जैसे एक पर्टिकुलर कॉम्पोजिशन आया तो ये जो पूरा solution है इसका बॉइलिंग पॉइंट फिक्स हो जाएगा, एक वैल्यू हो जाएगी। जैसे मान लो इसका बॉइलिंग पॉइंट हो गया 40 डिग्री सेल्सियस। अब ये जो पूरा solution है वो 40 डिग्री सेल्सियस पे बॉइल होने लगेगा। भले ही इन दोनों का बॉइलिंग पॉइंट अलग-अलग था, लेकिन एक पर्टिकुलर कॉम्पोजिशन पे वो जो पूरा solution है वो पूरा solution एक सिंगल solution की तरह बिहेव करने लगता है, एक सिंगल एंटिटी की तरह बिहेव करने लगता है। उसका बॉइलिंग पॉइंट जो फिक्स हो जाता है। अगर उसका बॉइलिंग पॉइंट इन दोनों के बॉइलिंग पॉइंट से कम हो तो जो ऐसा एजियोट्रोपिक मिक्सचर बना है उसको बोला जाता है मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप। और अगर मान लो solution का बॉइलिंग पॉइंट इन दोनों के बॉइलिंग पॉइंट से ज्यादा हो, मान लेते हैं 70 डिग्री सेल्सियस है, अगर solution का बॉइलिंग पॉइंट इन दोनों के बॉइलिंग पॉइंट से ज्यादा हो तो वो जो solution होगा उसको बोला जाता है मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप्स। खास बात क्या होती है कि ये जो एजियोट्रोप्स होते हैं इनको आप फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से अलग नहीं कर सकते। यस, ये जो ए और पी है इसको आप फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से अलग नहीं कर सकते, बिकॉज फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से अलग करना तभी किया जा सकता है जब उनके बॉइलिंग पॉइंट में थोड़ा डिफरेंस हो। लेकिन यहां तो बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस है ही नहीं, पूरा का पूरा जो solution है वो एक साथ बॉइल होने लगेगा। इसका जो कॉम्पोजिशन है वो वेपर फेज में और लिक्विड फेज में सेम रहेगा, क्योंकि पूरा का पूरा solution एक साथ बॉइल हो रहा है। और ये जो solution है, ऐसे solutions को, ऐसे मिक्सचर्स को एजियोट्रोपिक मिक्सचर्स बोला जाता है। And this phenomena is known as azeotrope. मैंने आपको बता दिया, लिखा है यहां पर मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप कौन बनाएगा, ऐसे पेयर्स जो पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं फ्रॉम आइडियल बिहेवियर, है ना। जो आइडियल बिहेवियर से पॉजिटिव डेविएशन शो करते हैं वो मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप बनाते हैं। भाई पॉजिटिव डेविएशन शो करने का मतलब क्या हो गया कि उनके बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हुआ है, और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हुआ है इसका मतलब वेपर प्रेशर ज्यादा होगा, है ना, उसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। यही तो मतलब हो गया ना। अगर भाई देखो ना, ऐसा कह सकता हूं ना मैं, जो वेपर प्रेशर होता है it is inversely proportional to boiling point. अगर बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा तो वेपर प्रेशर कम होगा, कम वेपर बनेगी उसकी, है ना। तो यहां पर हुआ क्या, जो पॉजिटिव डेविएशन वाले solutions हैं उनका वेपर प्रेशर ज्यादा होता है, वेपर प्रेशर ज्यादा इसका मतलब बॉइलिंग पॉइंट solution का कम होगा।
और जस्ट इसका ऑपोजिट मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप कौन बनाएगा? ऐसे लिक्विड पेयर जो नेगेटिव डेविएशन शो करते हैं फ्रॉम राउल्ट्स लॉ, है ना। और इनके एग्जांपल्स भी आपके सामने लिखे हैं, एग्जांपल भी आपके सामने लिखे गए हैं, है ना। अब लिखता है the boiling point lower than either of the component, है ना। मैं आपको बता ही दिया, जैसे ए का बॉइलिंग पॉइंट 50 डिग्री सेल्सियस, बी का बॉइलिंग पॉइंट 60 डिग्री सेल्सियस, तो जो solution का बॉइलिंग पॉइंट होगा वो 60 डिग्री नहीं 50 डिग्री से भी कम होगा, ठीक है ना। और यहाँ पर अगर मान लो ए 50 है, बी 60 है, तो जो solution का बॉइलिंग पॉइंट है वो 60 से भी ज्यादा होगा, तभी नाम पड़ा है मैक्सिमम बॉइलिंग एजियोट्रोप। ज्यादा वाले से भी ज्यादा है तो मैक्सिमम, और कम वाले से भी कम है तो मिनिमम। मेरी बात आपको शायद समझ में आ चुकी है, बताइए जरा, डन है ना। तो ये हो गया एजियोट्रोपिक मिक्सचर्स। और अब इसके बाद हम लोग इस चैप्टर का जो सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन है उसकी तरफ बढ़ रहे हैं, जिसका नाम है कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज। क्या होती है कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज, किसको बोला जाता है? solutions की वो प्रॉपर्टीज जो किस पे डिपेंड करती हो, वो डिपेंड करती है number of solute particles present in the solution. वो नेचर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल पे डिपेंड नहीं करती, नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल पे डिपेंड करती हूं। ऐसी प्रॉपर्टीज को कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज बोला जाता है। और हमारे सिलेबस में चार कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज है। एक है relative lowering of vapour pressure, दूसरा होता है एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट, तीसरा होता है डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, और सबसे लास्ट में आता है ऑस्मोटिक प्रेशर, जिसको हम लोग पाई से दिखाते हैं। ये चार कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं जो हमें इस पूरे चैप्टर में पढ़नी होती हैं। और कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज वाला जो पोर्शन होता है वो काफी इंपॉर्टेंट होता है। यस, एक चीज ऐसा भी बोला जाता है कि ये जो प्रॉपर्टीज हैं ये तभी डिफाइन है जब आपका solution कैसा हो, डाइल्यूट solution, और आपका जो सॉल्यूट है वो कैसा हो, नॉन वोलेटाइल सॉलिड हो। यस, आपका जो सॉल्यूट होगा वो कैसा होगा, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट होगा। डन। ये दो एप्लीकेशन, ये दो कंडीशन है जो आपकी कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज के लिए एप्लीकेबल होनी जरूरी है। डन। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं relative lowering of vapour pressure. क्या मतलब क्या है इसका, इसको मैं पहले भी समझा चुका हूं कि मान लेते हैं आपके पास एक प्योर सॉल्वेंट है, उसमें आपने एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दिया, तो जो solution का वेपर प्रेशर होगा वो इस प्योर सॉल्वेंट के वेपर प्रेशर से कम होगा। मान लेते हैं कि जो प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर है वो है पी नॉट ए, है ना, प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर, और जो solution का वेपर प्रेशर है वो है पीएस। यस, तो लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर, कितना वेपर प्रेशर कम हुआ वो हो जाएगा साहब P naught A minus PS. This is lowering in vapour pressure. और relative lowering of vapour pressure वो क्या होती है, relative lowering of vapour pressure, relative का मतलब क्या है, कितना कम हुआ डिवाइडेड बाय कितना इनिशियल था। P naught A minus P S upon P naught A, this is the expression for relative lowering of vapour pressure. इसी को हम लोग आरएलवीपी के नाम से जानते हैं, relative lowering of vapour pressure.
और ये किसके इक्वल आता है, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, ये इक्वल आता है P naught A minus P S upon P naught A is equal to mole fraction of solute, और मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट का फॉर्मूला हो जाएगा NB upon NA plus NB. ये है expression for RLVP, relative lowering of vapour pressure. लेकिन अगर क्वेश्चन में ऐसा लिखा है कि डाइल्यूट solution है, क्या है, डाइल्यूट solution है, तो डाइल्यूट solutions के लिए जो सॉल्वेंट के मोल्स होंगे मेरे भाई वो बहुत ज्यादा होंगे, किससे, सॉल्यूट के मोल से। और अगर बहुत ज्यादा है इसका मतलब Na प्लस एनबी को मैं लगभग किसके इक्वल लिख सकता हूँ, Na के इक्वल लिख सकता हूँ। और जैसे आपने ऐसा लिखा, आपने कहा सर आरएलवीपी का एक्सप्रेशन हो जाएगा P naught A minus P S divided by P naught A is equal to NB upon NA. लेकिन ये तब लिखना है, ये कब लिखना है, जब क्वेश्चन में लिखा हो कि solution कैसा है, डाइल्यूट solution है। इसका मतलब सॉल्वेंट के मोल्स बहुत ज्यादा है सॉल्यूट के मोल से। मेरी बात शायद आपको समझ में आ रही है। डन, आगे चल सकते हैं हम लोग। इसका एक और एक्सप्रेशन भी होता है, है ना, इसका एक और एक्सप्रेशन भी होता है P naught A minus P S upon P S is equal to N B upon N A. मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा जब आप लोग न्यूमेरिकल्स करते हो तो आप ये वाला एक्सप्रेशन यूज करें, लेकिन ध्यान देना है ये जो एक्सप्रेशन है ये आरएलवीपी का नहीं है, है ना। ये वाला एक्सप्रेशन आप तब यूज कर सकते हैं जब आपसे क्वेश्चन में या तो solution का वेपर प्रेशर पूछे या फिर प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर पूछे। लेकिन अगर आपसे आरएलवीपी की वैल्यू पूछी है तो ये आरएलवीपी का एक्सप्रेशन यही है, ये आरएलवीपी का एक्सप्रेशन नहीं है, ये तो शॉर्टकट है जिससे कि आप लोग न्यूमेरिकल्स कर पाओ। ठीक है, तो ये पहला था। अब इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं और अगली, अगला <clears throat> जो, आ, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है जिसको हम लोग बोलते हैं एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट, उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखो एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट का मतलब क्या है, मान लेते हैं कि हाँ जो आपका boiling point of pure solvent है उसको मैंने लिख दिया टीबी नॉट। ये क्या है, boiling point of pure solvent. और जो solution का बॉइलिंग पॉइंट है उसको मैंने लिख दिया टीबी। टीबी है बॉइलिंग पॉइंट ऑफ solution, जब आपने नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दिया तो कहता है, तो ये कहता है कि जो प्योर सॉल्वेंट है, अगर आपने एक प्योर सॉल्वेंट में नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दिया तो जो solution का बॉइलिंग पॉइंट होगा वो इंक्रीज कर जाएगा, एलिवेट कर जाएगा। एलिवेशन मतलब एलिवेट कर जाएगा, मतलब solution का बॉइलिंग पॉइंट हमेशा प्योर सॉल्वेंट के बॉइलिंग पॉइंट से ज्यादा होता है, है ना। और जितना ज्यादा हुआ है उसी को बोला जाता है elevation of boiling point, delta TB. इसका, इसकी चीज अगर मैं लिखूं, इसका एक्सप्रेशन मैं लिखूं तो वो जाएगा solution का boiling point minus pure solvent का boiling point. TB is equal, delta TB is equal to TB minus TB naught. Done. और ऐसा बोला जाता है, ऐसा बोला जाता है कि जो डाइल्यूट solutions होते हैं, जो डाइल्यूट solutions होते हैं, जो डाइल्यूट solutions होते हैं उनके लिए जो डेल्टा टीबी होता है it is directly proportional to molality of solution. और जो मोलालिटी ऑफ solution, आप प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाओगे, एक कांस्टेंट यूज करोगे, वो होगा केबी, है ना। और मोलालिटी क्या होती है, सॉल्यूट के मोल्स W B upon M B और mass of solvent into thousand, और केबी से तो मल्टीप्लाई होगा ही। डन। तो ये है final expression for delta TB, elevation of boiling point. और ये जो डेल्टा टी बेटा केबी है, इसको मोलल एलिवेशन कांस्टेंट बोला जाता है या फिर इसको एबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट भी कहा जाता है, है ना। एबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट भी आप लोग लिख सकते हो, मोलल एलिवेशन कांस्टेंट भी बोला जाता है, कुछ जगह पर इसको बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन कांस्टेंट भी कहा जाता है। डन। अच्छा, आपके सामने ग्राफ भी दिया हुआ है, ये ग्राफ क्या कह रहा है इसको भी आप लोग समझ लो। अगर तुमसे कोई पूछ ले कि बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, आप बोलोगे बॉइलिंग पॉइंट वो टेम्परेचर होता है, बॉइलिंग पॉइंट वो टेम्परेचर है जिस टेम्परेचर पे किसी भी लिक्विड का वेपर प्रेशर एक्सटर्नल प्रेशर के बराबर होता है। मान लेते हैं एक्सटर्नल प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर है और वो कितना है, वन एटीएम। तो एक ग्राफ बनाया गया आपके सामने, देखो ये वाला जो फर्स्ट वाला ग्राफ है, ये वाला जो फर्स्ट वाला ग्राफ है, इस टेम्परेचर पे, इस टेम्परेचर पे इस लिक्विड का, इस लिक्विड का वेपर प्रेशर कितना हो रहा है, वन एटीएम हो रहा है। इसका मतलब ये वाला जो टेम्परेचर है वो होगा बॉइलिंग पॉइंट। ये जो दूसरा वाला लिक्विड है, आप देखो इस टेम्परेचर पे, इस टेम्परेचर पे, इस टेम्परेचर पे इस लिक्विड का वेपर प्रेशर कितना हो रहा है, वन एटीएम। इसका मतलब ये जो टेम्परेचर होगा ये होगा इस लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट। इसका मतलब दोनों में से किसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है, अभी हमने बात करी solution का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा, मतलब ये वाली जो चीज है ये है solution का बॉइलिंग पॉइंट और ये है प्योर सॉल्वेंट का बॉइलिंग पॉइंट। और यही जो ग्राफिकली अगर मैं बात करूं, इन दोनों का जो डिफरेंस है that is elevation of boiling point, और डेल्टा टीबी वो आपकी स्क्रीन पर लिखा है टीबी माइनस टीबी नॉट, ठीक है ना। अगर कभी तुमसे ये भी पूछ ले कि मान लो केबी का फॉर्मूला क्या होगा, तो केबी का फॉर्मूला होता है M A R TB naught square divided by thousand into enthalpy of vaporisation, है ना। ये एक फॉर्मूला है, आप लोग चाहें तो इसको ध्यान में रख सकते हो। हालाँकि बहुत ज्यादा न्यूमेरिकल इस फॉर्मूले में नहीं पूछेंगे, बट स्टिल आप लोग ध्यान में रखोगे तो आपके लिए फायदेमंद ही है ना। यहां पर एम ए क्या है, ए हम लोग दिखाते हैं किससे, सॉल्वेंट को ए से दिखाते हैं। तो ये मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट, ये गैस कांस्टेंट, ये boiling point of pure solvent, thousand into enthalpy of vaporisation, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूला है, इसकी हेल्प से आप लोग केबी की वैल्यू भी फाइंड कर सकते हो। डन। वैसा ही एक और, एक और जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट, जिसको हम लोग डेल्टा टी एफ से दिखाते हैं, टी बी नहीं है बे, टी एफ है ना, डेल्टा टी एफ है। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब यह है कि मान लेते हैं जो freezing point of pure solvent है वो टी एफ नॉट है, है ना। This is freezing point of pure solvent, freezing point of pure solvent. और अगर मान लो टी एफ है फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ solution, तो ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी ये कहती है कि अगर मान लो आपके पास एक प्योर सॉल्वेंट है, उसके अंदर आपने एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड किया, तो जो फ्रीजिंग पॉइंट होगा वो डिक्रीज करेगा, डिप्रेशन आएगा उसमें। मतलब solution का जो फ्रीजिंग पॉइंट होगा वो प्योर सॉल्वेंट के फ्रीजिंग पॉइंट से हमेशा कम होता है। यस, तो इसका मतलब ये हुआ solution का फ्रीजिंग पॉइंट कम है, प्योर सॉल्वेंट का जो फ्रीजिंग पॉइंट होगा वो ज्यादा होगा, तो जो delta T F depression in freezing point है वो बन जाएगा T F naught minus T F.
This is the expression for depression in freezing point delta TF. TF naught not लग गया, इसका मतलब प्योर सॉल्वेंट। प्योर सॉल्वेंट का फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा होगा solution के कंपैरिजन में, और बॉइलिंग पॉइंट किसका ज्यादा होगा? solution का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा। यहां पर फ्रीजिंग पॉइंट किसका ज्यादा होगा? प्योर सॉल्वेंट का फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा होगा, ठीक है ना। और यहां पर वापस से वही चीज लिखोगे कि जो डेल्टा टीएफ होता है डाइल्यूट solutions के लिए वो मोलालिटी ऑफ solution के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जब आप प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाते हो तो एक कांस्टेंट यूज करते हो, इसको बोला जाता है मोलल डिप्रेशन कांस्टेंट या फिर क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट भी इसको कहते हो, ठीक है। अगर आप लोग इसकी वैल्यू ध्यान रखना चाहो तो वाटर के लिए इसकी वैल्यू 1.86 होती है, और अगर यहां पर आप केबी का वैल्यू ध्यान में रखना चाहो तो वाटर के लिए कितना होता है? 0.52 होता है। केबी का वैल्यू सिर्फ और सिर्फ नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे। सॉल्यूट कोई सा भी ले लो, केबी की सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सॉल्वेंट चेंज करोगे तो केबी की वैल्यू चेंज होगी। वैसे ही जो केएफ की वैल्यू होती है ये भी सिर्फ और सिर्फ नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे डिपेंड करती है, इसकी वैल्यू भी सॉल्यूट के साथ कभी भी चेंज नहीं होती। इस बात को आप लोग ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। और वापस से अगर आप लोग मोलालिटी का फॉर्मूला लिखना चाहते हो तो मोलालिटी हो जाएगी given mass upon molar mass into mass of solvent into thousand, है ना। ये आप लोग ये वाला फॉर्मूला लिख सकते हो। W B mass of solute divided by molar mass of solute, मतलब ये बन गए moles of solute divided by mass of solvent, है ना। इसी को हम लोग मोलालिटी कहते हैं। और क्योंकि ये ग्राम में है तो ऊपर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया। अगर आप यहां से केएफ का फॉर्मूला निकालना चाहो वो भी निकाल सकते हो, M A R T F naught का square divided by thousand into enthalpy of fusion. Yes, enthalpy of fusion per mole. वापस से एम ए क्या है? Molar mass of solvent, R gas constant, T F naught is freezing point of your solvent, thousand delta H fusion is enthalpy of fusion per mole. Done. तो ये था दादा डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट, जो इस फॉर्मूले पे जिन पे क्वेश्चन जनरली बनते हैं। आगे चलते हैं और सबसे लास्ट जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं, जिसका नाम है ऑस्मोटिक प्रेशर। यहां पर देखो एक छोटी सी टर्म आती है जिसका नाम है ऑस्मोसिस। आप बोलोगे सर ये ऑस्मोसिस होता क्या है? तो देखो मान लो आपने क्या कर रखा है, आपने दो कंटेनर ले रखे हैं, आपने दो कंटेनर ले रखे हैं और इन दो कंटेनर को एक ग्लास एक ट्यूब के थ्रू आपने कनेक्ट कर रखा है और बीच में एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन डाल रखी है। यहां पर आपने एक ले रखा है solution, यस, और यहां पर भर रखा है सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट। तो होता क्या है, तो होता क्या है कि जो सॉल्वेंट के पार्टिकल्स हैं, किसके, सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट के पार्टिकल्स, वो इस एसपीएम के थ्रू ज्यादा सॉल्वेंट से कम सॉल्वेंट की तरफ मूव करने लगते हैं। इधर सॉल्वेंट ज्यादा है, इधर सॉल्वेंट कम है, इसका मतलब जो सॉल्वेंट के पार्टिकल्स होंगे वो ज्यादा सॉल्वेंट से कम सॉल्वेंट की तरफ मूव करेंगे। And this movement of solvent particles is known as osmosis.
इसको क्या बोला जाता है? ऑस्मोसिस बोला जाता है। अगर मान लो आपको इसको रोकना है ऑस्मोसिस को, तो आपको इधर solution वाली साइड एक एक्स्ट्रा प्रेशर अप्लाई करना पड़ेगा, है ना। उस एक्स्ट्रा प्रेशर की वजह से इधर से सॉल्वेंट के पार्टिकल इधर नहीं आ पाएँगे। And this pressure which is applied to stop the osmosis is known as osmotic pressure. इसी प्रेशर को क्या नाम दिया जाता है? ऑस्मोटिक प्रेशर बोला जाता है, है ना। और ये जो ऑस्मोटिक प्रेशर की वैल्यू होती है, it is direct, it is equal to, ये कॉन्सेंट्रेशन ऑफ solution के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, है ना। यहां पर जितना ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन होगा solution का, उसका ऑस्मोटिक प्रेशर उतना ही ज्यादा होगा। प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाओगे, एक कांस्टेंट यूज करोगे आर इंटू टी, तो आप देखो, और ये टेम्परेचर के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Osmotic pressure pi is equal to C. अरे भैया सी क्या है? सर सी है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ solution, टी क्या है? साहब टी है टेम्परेचर, किसमें होना चाहिए मुन्ना? केल्विन में होना चाहिए। और आर की वैल्यू यहां पर कौन सी काम में ली जाएगी? 0.0821 ATM litre kelvin inverse mole inverse, है ना। ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला एच रो जी भी लिख सकते हो, लेकिन ये वाला फॉर्मूला हमारे ज्यादा काम में नहीं आता। ये वाला फॉर्मूला है जिसपे हमारे लिए न्यूमेरिकल्स बनते हैं, हमारे लिए ये वाला फॉर्मूला ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डन, बहुत बढ़िया। अब मान लेते हैं आपके पास दो solution है, है ना, दो कंटेनर है जिसमें दो अलग-अलग solution है, एक की कॉन्सेंट्रेशन C1, एक की कॉन्सेंट्रेशन C2, इनको आपने एसपीएम के थ्रू कनेक्ट कर दिया। लेकिन आज C1 की जो वैल्यू है वो ज्यादा है C2 से। आप एक चीज मुझे बताइए, अगर कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है इसका मतलब इसमें सॉल्यूट ज्यादा है, है कि नहीं? यहां पर सॉल्यूट ज्यादा है, यहां पर सॉल्वेंट और यहां पर सॉल्यूट कम है, मैं कह सकता हूं ऐसा? अरे बोलो ना, मतलब यहां पर सॉल्वेंट ज्यादा है सर, है ना भाई। कॉन्सेंट्रेशन किसको बताती है? अमाउंट ऑफ सॉल्यूट को। मैंने कहा कॉन्सेंट्रेशन कम है C2, इसका मतलब अमाउंट ऑफ सॉल्यूट कम है, तो कौन ज्यादा है? सॉल्वेंट ज्यादा है। अब मुझे बताइए, अब मुझे बताइए ऑस्मोसिस कहां से कहां की तरफ होगा? सर ऑस्मोसिस होगा ज्यादा सॉल्वेंट से कम सॉल्वेंट की तरफ, C2 से C1 की तरफ। और देखिए अगर मान लेते हैं इसका ऑस्मोटिक प्रेशर मैं पाई वन ले लेता हूं, इसका ऑस्मोटिक प्रेशर पाई टू ले लेता हूं, तो इसका मतलब ये हुआ कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, इसका मतलब ऑस्मोटिक प्रेशर भी ज्यादा होगा, पाई वन की वैल्यू पाई टू से ज्यादा होगी। यस, पाई वन का वैल्यू पाई टू से ज्यादा होगी। जिस solution का ऑस्मोटिक प्रेशर ज्यादा होता है उसको बोला जाता है हाइपरटोनिक solution. क्या नाम दिया जाता है? Hypertonic solution. और जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर कम होगा दादा उसको बोला जाता है हाइपोटोनिक solution. यस, उसको क्या कहा जाता है? Hypotonic solution. तो हमेशा ध्यान देना है, ऑस्मोसिस जो होता है वो लेस ऑस्मोटिक प्रेशर से हाई ऑस्मोटिक प्रेशर की तरफ होगा। ऑस्मोसिस जो होगा वो लेस ऑस्मोटिक प्रेशर से हाई ऑस्मोटिक प्रेशर की तरफ होगा। अगर मान लो किन्हीं दो solution का ऑस्मोटिक प्रेशर सेम हो जाता है, किन्हीं दो solution का ऑस्मोटिक प्रेशर सेम हो गया, इसका मतलब ऐसे solutions को आइसोटोनिक solutions बोला जाता है। और ये तभी सेम होगा जब दोनों की कॉन्सेंट्रेशन सेम होगी, है ना। ये तभी सेम होगा जब दोनों की कॉन्सेंट्रेशन सेम होगी।
मेरी बात समझ में आ गई? मान लो आपके पास दो अलग अलग solution है, जिस एक में ऑस्मोटिक प्रेशर पाई वन है, उसका वॉल्यूम we one है, एक दूसरा solution है उसका ऑस्मोटिक प्रेशर पाई टू, उसका वॉल्यूम we to है। आपने इन दोनों को मिक्स कर दिया तो जो रिजल्टिंग ऑस्मोटिक प्रेशर निकलेगा वो इस फॉर्मूले की हेल्प से निकलेगा। Pi R is the resulting osmotic pressure. जब आपने दो solution जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर अलग-अलग है उनको क्या किया था, मिक्स किया था। मेरी बात समझ में आ रही है क्या? बोलिए बोलिए दादा। हाइपरटोनिक, हाइपोटोनिक और आइसोटोनिक क्वेश्चंस ज्यादा आपको आइसोटोनिक solutions में मिलेंगे। दो solutions जिनकी कंसंट्रेशन, जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर सेम होता है उनको हम लोग क्या बोलते हैं, हाइपोटोनिक solutions बोलते हैं, आइसोटोनिक solutions बोलते हैं। डन। अच्छा, अब यहीं पर एक और टर्म आती है जिसका नाम है, देखो यहां पर लिखा ही है आइसोटोनिक solutions क्या होते हैं, गिवन टेम्परेचर पे उनकी वैल्यू सेम होगी, ये हम लोगों ने बात कर ही ली है। और एक टर्म आती है जिसका नाम है reverse osmosis and water purification. Reverse osmosis जिसको आप लोग आरओ बोलते हो ना, सब लोग घरों में यूज करते ही हैं, है ना। देखो आरओ होता क्या है और इसमें होता क्या है। रिवर्स ऑस्मोसिस, ऑस्मोसिस का जस्ट ऑपोजिट, ऑस्मोसिस का जस्ट ऑपोजिट। डन। यहां पर है आपका solution, यस, या फिर पिछला वाला ही ले लो, इधर हमने सॉल्वेंट भर रखा है, है ना, इधर आपका प्योर सॉल्वेंट है और इधर आपका solution है, ठीक है। तो होगा क्या, सॉल्वेंट जो है वो कहां से कहां की तरफ मूव करेगा सर, इधर से इधर की तरफ मूव करेगा, ज्यादा सॉल्वेंट से कम सॉल्वेंट की तरफ मूव करेंगे थ्रू एसपीएम, ठीक है। अब एक टाइम ऐसा आएगा जब हमने इधर एक प्रेशर अप्लाई कर दिया, ऑस्मोटिक प्रेशर। जैसे ही हमने ऑस्मोटिक प्रेशर अप्लाई किया, जो ऑस्मोसिस है वो रुक गया, सॉल्वेंट के पार्टिकल इधर से इधर आना रुक गए, ऑस्मोसिस सर रुक गया, यस। लेकिन सोचो अगर मैं इस साइड प्रेशर ऑस्मोटिक प्रेशर से ज्यादा अप्लाई कर दूं, अगर सॉल्वेंट solution वाली साइड जो प्रेशर है वो ऑस्मोटिक प्रेशर से ज्यादा है तो क्या होगा सर? उस केस में मैं बताऊं क्या होगा, क्या होगा मुन्ना, उस केस में, उस केस में आज, आज उल्टा हो जाएगा सर। आज जो आपका वाटर है वो solution वाली साइड से प्योर सॉल्वेंट की तरफ मूव करने लगेगा। और यही फिनोमिना होता है जो यूज होता है किसके लिए, ड्रिंकिंग वाटर को प्योरीफाई करने के लिए। आपके पास ड्रिंकिंग वाटर है जिसमें बहुत सारे सॉल्ट्स डिसॉल्व होते हैं, जिसको मैं solution बोल रहा हूं। जब इस साइड आप प्रेशर ऑस्मोटिक प्रेशर से ज्यादा अप्लाई करोगे तो यहां से जो प्योर सॉल्वेंट है वो इधर मूव करने लगेगा, पीछे जो आपके डिसॉल्व्ड सॉलिड्स हैं वो पीछे रह जाएंगे, और इसी वजह से जो वाटर की टीडीएस लेवल होता है, टोटल डिसॉल्व सॉलिड, वो डिक्रीज कर जाता है इस आरओ की वजह से। तो ये वहां यूज करना चाहिए जहां पर पानी का टीडीएस लेवल जितना होना चाहिए उससे बहुत ज्यादा हो। लेकिन अगर मान लो पहले से ही पानी का जो टीडीएस है वो कम है या फिर उस रेंज में है जिस रेंज में होना चाहिए, अगर आपने वहां पर आरओ यूज किया तो जो पानी आएगा इधर इसका टीडीएस लेवल बहुत कम हो जाएगा, उसमें जो सॉलिड्स होंगे डिसॉल्व वो बहुत कम होंगे और वो भी आपके लिए फायदेमंद नहीं है, वो भी हमारे शरीर को नुकसान देंगे, है ना।
तो ये है दादा आरओ रिवर्स ऑस्मोसिस, मुझे समझाना था, इस वजह से मैंने सारी कहानी समझा दी है। अब देखो, अब यहाँ पर एक और खेल आता है। अगला टॉपिक है अपना abnormal molar mass and van't Hoff factor. दादा वेंट ऑफ फैक्टर जो होता है उसको हम लोग दिखाते हैं किससे? आई से। वेंट ऑफ फैक्टर को किससे दिखाते हैं? आई से। ठीक है, हुआ क्या, हुआ क्या, अगर मान लो कुछ केसेस ऐसे आए, कुछ केसेस ऐसे आए कि जिनमें ऑब्जर्व्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज की जो वैल्यू है वो कैलकुलेटेड जो प्रॉपर्टीज, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज की वैल्यू है उससे डिफरेंट आ गई। मतलब मान लो आप डेल्टा टी एफ एक तो कैलकुलेट करो फॉर्मूले से कि delta T F is equal to K F into M, है ना, ये फॉर्मूले से कैलकुलेट कर लिया। एक आपने डेल्टा टी एफ ऑब्जर्व किया बाय एक्सपेरिमेंट। तो कुछ केसेस में ऐसा देखा गया कि ये जो एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज हैं और ये जो आपकी कैलकुलेटेड वैल्यू है इनमें डिफरेंस आया। ये सिर्फ और सिर्फ उसी केस में हुआ जिस केस में आपका सॉल्यूट पार्टिकल या तो एसोसिएट कर रहा था या फिर डिसोसिएट कर रहा था। मतलब अगर आपका सॉल्यूट पार्टिकल solution में जाने के बाद, है ना, जैसे आपने उसको सॉल्वेंट में ऐड किया, अगर आपका सॉल्यूट पार्टिकल या तो एसोसिएट हो जाए या फिर डिसोसिएट हो जाए तो उसकी ऑब्जर्व्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज और जो कैलकुलेटेड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज होगी उसमें डिफरेंस आएगा। सर डिसोसिएशन का क्या मतलब है? डिसोसिएशन का मतलब है NaCl था, आपने इसको जैसे ही पानी में डाला ये Na plus plus Cl minus में टूट गया। This is the meaning of dissociation. Sir ये एसोसिएशन का क्या मतलब है? जैसे मान लो आपके पास एसिटिक एसिड था, है ना, और ये जो एसिटिक एसिड के दो मॉलिक्यूल्स हैं, आपने इनको जैसे ही बेंजीन में डाला, ये एसिटिक एसिड के मॉलिक्यूल दो से एक हो गए, दो जिस्म एक जान हो गए। So this is the meaning of association. अगर आपका सॉल्यूट पार्टिकल एसोसिएट या डिसोसिएट हो रहा है उस केस में आपकी ऑब्जर्व्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज और जो कैलकुलेटेड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज होगी उनकी वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट होगी। साथ साथ इनका जो ऑब्जर्व्ड मोलर मास और जो कैलकुलेटेड मोलर मास होगा सर वो भी डिफरेंस होगा। सर मजा आ गया ये बात तो सुन के। इसका अगर मैं ऑब्जर्व्ड मॉलिक्यूलर मास की बात करूँ ना, observed molar mass acetic acid का वो मिला 120, और जो कैलकुलेटेड होता है आप, आप इसके फॉर्मूले से कैलकुलेट कर लो वो कितना मिलेगा, 60 मिलेगा। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ because इसके एसोसिएशन की वजह से अब ये दोनों अलग-अलग नहीं रहे। ये जैसे मैंने आपसे कहा ना, दो जिसमें एक जान हो गए, ये दोनों अलग-अलग नहीं है, ये दोनों एक सिंगल एंटिटी की तरह बिहेव करने लगते हैं। तो जब ये अकेले अकेले थे कैलकुलेटेड, तब तो इनका कैलकुलेटेड मोलर मास 60 था, लेकिन जैसे आपने इसको बेंजीन में डाला अब 2 से 1 हो गया है, ये डाइमर बन गया है, और ये भी 60 ये भी 60, इसका जो ऑब्जर्व्ड मॉलिक्यूलर मास आएगा वो कितना होगा, 120। इसको आप अब नॉर्मल मोलर मास भी बोलते हो। क्या बोलते हो? अब नॉर्मल मोलर मास भी बोलते हो। और यह है नॉर्मल मोलर मास जिसको हम लोग कैलकुलेटेड मोलर मास कह रहे हैं।
तो सर ये तो सारी गड़बड़ हो गई है, ये एसोसिएशन और डिसोसिएशन को तो हमने अभी तक कंसिडर किया ही नहीं और हमने तो सारे फॉर्मूले लिख दिए। तो अब इसी के लिए एक नया फैक्टर डिजाइन किया गया, एक नया फैक्टर डिजाइन किया गया जिसको बोला जाता है वेंट हॉफ फैक्टर। ये जो वेंट हॉफ फैक्टर है ये पार्टिकल्स के एसोसिएशन और डिसोसिएशन को कंसिडर करता है। साहब ये होता क्या है, इसकी वैल्यूज आपके सामने लिखिए, देखो फॉर्मूला आपके सामने लिखा है, इसका फॉर्मूला आप इनमें से कोई भी एक, एक फॉर्मूला लगा के निकाल सकते हो इसकी value. Observed value of colligative property divided by calculated value of colligative property, आप या तो ये फॉर्मूला लगा लो या फिर normal molecular mass divided by observed molecular mass, जिसको हम लोगों ने अब नॉर्मल मोलर मास बोला है। जैसे यहां पर नॉर्मल था 60, अब नॉर्मल है 120, वहां से भी आपको आई की वैल्यू मिल जाएगी, उस केस में वन बाई टू होगा। या फिर आप एक और फॉर्मूला लगा, फॉर्मूला लगा सकते हो, number of particles after dissociation और association divided by number of particles initially before dissociation and association. इनमें से कोई सा भी आप लोग फॉर्मूला लगाओ, आपको हमेशा जो कॉलिगेटिव, अ, आई है, इस आई वेंट हॉफ फैक्टर की वैल्यू मिल जाएगी। और मैं आपको बता दूं, जो आई की वैल्यू होती है, जो आई की वैल्यू होती है, अगर आपका सॉल्यूट डिसोसिएट हो रहा है तो आई का जो वैल्यू होगा डिसोसिएशन के लिए वो होता है I is equal to one minus alpha, one minus alpha plus n alpha. I is equal to one minus alpha plus n alpha. यहां पर जो अल्फा है वो अल्फा क्या है साहब, अल्फा है degree of ionization, degree of ionization. और ये एन क्या है, एन है कितने पार्टिकल्स में आयोनाइज हुआ है। जैसे मान लो आपका जो NaCl है वो डिसोसिएट हो रहा है Na plus plus Cl minus में, तो इसके लिए एन कितना हो जाएगा 2। कितने पार्टिकल में डिसोसिएट हुआ है, 2 पार्टिकल्स में। यस, मेरी बात समझ में आ गई। अगर 3 बन रहे होते तो 3 हो जाती है एन का वैल्यू, 4 में डिसोसिएट हो रहा तो 4 हो जाती। और वहीं पर अगर मान लो आपका सॉल्यूट पार्टिकल क्या हो रहा है, एसोसिएट हो रहा है, तो सर एसोसिएशन के लिए, एसोसिएशन के लिए जो आई का वैल्यू होता है 1 minus alpha plus alpha by n, ये फॉर्मूला काम में लेते हो। एसोसिएशन के लिए, डिसोसिएशन के लिए आई का वैल्यू हमेशा 1 से बड़ा होगा और एसोसिएशन के लिए आई का वैल्यू हमेशा 1 से छोटा होगा। अगर मान लो n is equal to 2 लिखता हूं, इसका मतलब डाइमराइजेशन हो रहा है ना, डाइमराइजेशन के लिए n is equal to 2 हो जाएगा। Yes, n is equal to 3 जो होगा वो हो जाएगा ट्राइमराइजेशन के लिए। किसके लिए? ट्राइमराइजेशन के लिए। डन। अब अगर आप ये आई का वैल्यू भी कंसिडर करते हो, एसोसिएशन और डिसोसिएशन को कंसिडर करते हो, तो आपकी जो कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज की जो यू मानो कि नए फॉर्मूले जो है वो किस तरह से बन जाएंगे। देखो नए फॉर्मूले बन जाएंगे P naught A minus P S divided by P naught A is equal to I into N B divided by I into N B plus N A, है ना। आई से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सॉल्यूट के मोल्स को।
जो दूसरा फॉर्मूला बनेगा डेल्टा टीबी, वो बनेगा I into K B into M. पहले था केबी इंटू एम, आज आई से मल्टीप्लाई हो जाएगा। जो तीसरा फॉर्मूला बनेगा डेल्टा टी एफ, वो भी बन जाएगा I into K F into M. और सबसे लास्ट जो ऑस्मोटिक प्रेशर था वो भी बन जाएगा I into C into R into T. ये है न्यू फॉर्मूले जो किसको कंसिडर करते हैं, एसोसिएशन और डिसोसिएशन को कंसिडर करते हैं। आज के बाद आप जब भी क्वेश्चन करो, आज के बाद आप जब भी क्वेश्चन करो, हमेशा अपना क्वेश्चन इस फॉर्मूले से करने की आदत डालो, ठीक है। अगर मान लो आपका कोई सॉल्यूट पार्टिकल ना तो एसोसिएट हो रहा है और ना ही डिसोसिएट हो रहा है, तो उसके लिए आई का वैल्यू वन होगा। जैसे कि आपका ग्लूकोज हो गया, है ना, क्वेश्चन में लिखा है ग्लूकोज, जैसे क्वेश्चन में लिखा है यूरिया, क्वेश्चन में लिखा है सुक्रोज, ये वो ऐसी चीजें हैं जिनके लिए आई हमेशा वन होता है, आई का वैल्यू हमेशा वन होगा। मतलब ये सॉल्यूट पार्टिकल ना तो एसोसिएट होंगे और ना ही डिसोसिएट होंगे। आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि कौन सी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की वैल्यू, कौन सी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी काम में ली जाती है, जो मैक्रोमोलिक्यूल्स होते हैं, पॉलीमर्स, बायोमोलिक्यूल्स, उनका मोलर मास निकालने के लिए, तो वो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है कौन सी, ऑस्मोटिक प्रेशर। डन। चलिए फिर इसी के साथ सेशन को खत्म करने का टाइम आ चुका है, आप लोगों से विदा लेने का टाइम आ चुका है। मैं उम्मीद करता हूं कि जो पूरा सेशन है आप लोगों को बहुत प्रोडक्टिव लगा होगा और आपको पता भी नहीं लगा होगा कि कैसे हम लोगों ने पचपन मिनट खत्म कर दिए, लगभग वन आवर हम लोगों ने खत्म कर दिया इस चैप्टर को पूरा करने में, है ना। तो इससे आपका एक पूरा अच्छे ढंग से रिवीजन हो चुका होगा, ऐसी मुझे पूरी उम्मीद है। So thank you so much for watching this session. अगले सेशन में हम लोग मिलेंगे नया चैप्टर जिसका नाम है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, वो लेके। तब तक के लिए आप सारे लोग अपना ख्याल रखें, खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और पढ़ाई जरूर करते रहें, क्योंकि बेटा काम पढ़ने से चलेगा, सिर्फ मुस्कुराने से नहीं। चलिए फिर tata, bye bye, love you all.